हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? यदि आप भी कुछ चटपटा, मज़ेदार, हेल्थी और कम तेल में बना हुआ नाश्ता खाना चाहते हो तो एक बार इस नाश्ते को बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको ये इतनी ज़्यादा पसंद आएगी कि इसके आगे समोसा कचौड़ी भी फेल है। सिर्फ दो चम्मच तेल में ये बनकर तैयार हो जाती है और आप इसे दो से तीन दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए फटाफट से इस मज़ेदार से हेल्थी नाश्ते को बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कटोरी पोहा लेंगे। तो पोहे को हम स्ट्रेनर पे डाल देते हैं और इसे दो से तीन बार अच्छे से धुल लेंगे, जिससे जो पोहे में जो भी डस्ट होगी वो निकल जाएगी। इस नाश्ते के लिए आप मोटा पतला कोई भी पोहा ले सकते हैं। तो ये देखिए पोहे को हमने धुल लिया है। अब इसे एक बाउल में हम निकाल देते हैं और जिस कटोरी से हमने पोहा लिया था उसी कटोरी से एक कटोरी हम सूजी लेंगे। सूजी मोटी बारीक आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं और उसी कटोरी से हमने वन फोर्थ कटोरी दही लिया है। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो मेजरमेंट के लिए कोई भी कटोरी आप कप ज़रूर सेट करिएगा, उसी से सारी चीज़ें डालिएगा। तो ये देखिए अच्छे से इसे हमने मिक्स कर दिया है और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो एक कटोरी हमने पानी भी इसमें डाल दिया है और वापस से इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो हमने यहाँ पर सूजी और पोहे का यूज़ किया है जो कि पानी बहुत ज़्यादा सोख करते हैं। तो इन्हें 10 मिनट के लिए हम ढक कर रख देंगे। और यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। आलूओं को छील कर ठंडा कर लिया है। हाथों से ही इन्हें हम मैश कर देते हैं। तो ये देखिए दोनों आलूओं को हमने मैश कर लिया है और अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच इसमें हम चाट मसाला डालेंगे जो कि हमारे आलू को चटपटा बनाएगा। कलर के लिए एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ में दो कटी हुई हरी मिर्च डाल देते हैं और एक चम्मच इसमें हम नींबू का रस डालेंगे। फ्लेवर के लिए यहाँ पर हम एक पाउच मैगी मसाले का डाल रहे हैं। आप इसकी जगह पाव भाजी मसाला, सांभर मसाला या पिज़्ज़ा पास्ता मसाला भी डाल सकते हैं। जो इसका फ्लेवर आपको पसंद हो वो आप डाल दीजिए। तो एक पाउच इसमें हमने मैगी मसाले का डाल दिया है और अब इसमें नमक डालेंगे। तो एक छोटी चम्मच हमने नमक भी डाला है क्योंकि मैगी मसाले में भी नमक होता है। साथ में कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और बस सभी चीज़ों को अच्छे से आलूओं में मिक्स करते हुए आलूओं का एक डो तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा आलूओं का चटपटा सा डो बनकर तैयार हो गया। और इधर सूजी और पोहे को रखे भी 10 मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए सूजी और पोहा अच्छे से फूल गए हैं और ये बैटर गाढ़ा हो गया है। अब इस बैटर को मिक्सी के जार में डाल देंगे।
क्योंकि इसका हम स्मूथ पेस्ट बनाएँगे और ये बैटर अच्छे से हमारा पिस सके तो इसके लिए आधी कटोरी इसमें हम पानी डाल देते हैं। साथ में दो हरी मिर्च तोड़कर डाल देंगे और आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, इसके भी छोटे छोटे पीस करके इसमें डाल देंगे और सभी को बिल्कुल स्मूथ पीस देंगे। तो ये देखिए, सूजी और पोहे का बैटर बनकर तैयार हो गया। और नाश्ते के लिए हमें इतना गाढ़ा ही बैटर चाहिए। तो एक बाउल में इसको हम निकाल लेते हैं और जो जार में लगा है उसे आप हाथों से ही निकाल लीजिएगा, पानी का यूज़ मत करिएगा। अब इस बैटर को हम आधा आधा दो बाउल में कर लेते हैं। ऐसा हमने क्यों किया, ये हम आपको आगे बताएँगे। अब यहाँ पर हमने एक थाली ली है और इस पर एक छोटी चम्मच तेल डालेंगे और अच्छे से थाली को तेल से ग्रीस कर लेंगे। ये देखिए, सभी तरफ हमने बहुत अच्छे से तेल लगा लिया है। अब आधा बैटर लेंगे, इसमें आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे और चौथाई चम्मच इसमें खाने वाला सोडा डालेंगे। आप इसकी जगह इनो का भी यूज़ कर सकते हैं। सोडे के ऊपर एक छोटी चम्मच पानी डालेंगे जिससे सोडा अच्छी से एक्टिवेट हो सके और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इस बैटर को ग्रीस की हुई थाली में फैला देंगे। तो अच्छे से इसे सब तरफ फैला देते हैं। ये देखिए इस तरह से। और अब इसे हम स्टीम होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पानी पहले से ही हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें एक स्टैंड डालेंगे और अगर आपके पास स्टैंड ना हो तो एक कटोरी में पानी भर के आप बीच में रख दीजिए और थाली को स्टैंड के ऊपर हम रख देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे पाँच मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे। तो पाँच मिनट हो गए और ये देखिए अच्छे से बैटर स्टीम हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। ये देखिए हाथों में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है और बहुत अच्छे से स्टीम हुआ है, इसमें बबल्स आ रहे हैं। और अब इस पर हम लगाएंगे सेजवान चटनी। तो पतली सी लेयर इस पर हम चटनी की लगा देते हैं। आप इसकी जगह tomato ketchup, pizza pasta sauce या फिर आप हरी धनिया की चटनी भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए हमने सेजवान चटनी को पूरे बैटर पर अच्छे से फैला लिया है। और अब जो आलू हमने तैयार किए थे उनकी भी एक पतली सी लेयर हम चटनी के ऊपर लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो सारे आलूओं को हमने पतला पतला चटनी के ऊपर अच्छे से लगा दिया है। और जो बैटर हमने बचा के रखा था आधा, उसमें भी थोड़ा सा नमक डालेंगे और चौथाई चम्मच खाने वाला सोडा डालेंगे। पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। तो नमक का यूज आप कम करिएगा क्योंकि हमने आलूओं में भी नमक डाला है और दोनों बैटर में भी नमक डाला है, तो नमक आप कम से कम यूज़ करिएगा। और इस बैटर को भी आलू की लेयर पर अच्छे से पतला पतला फैला देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो ज़्यादा मोटी इसकी लेयर नहीं लगानी है, पतला पतला ही इसको हम फैला देंगे। ये देखिए, और अब वापस से इसे हम स्टीम होने के लिए धीरे से रख देते हैं। ये देखिए इस तरह से, और गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे 10 मिनट के लिए हम स्टीम करेंगे। तो तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं, तो चलिए चेक करते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये स्टीम हो चुका है। टूथपिक डालकर चेक कर रहे हैं तो टूथपिक बिल्कुल साफ़ निकल रही है। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो तकरीबन एक घंटा हो गया है और ये हमारा नाश्ता बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो इसको हम पहले किनारे से अलग कर लेते हैं और उसके बाद इसके हम पीस करेंगे। तो जैसे चाहें वैसे आप इस नाश्ते के पीस कर सकते हैं। आज हम इन्हें ट्रायंगल शेप में काट रहे हैं। ये देखिए इस तरह से। अब एक पीस हम निकाल के भी दिखाते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये स्टीम हुआ है, बिल्कुल भी थाली में ये देखिए चिपका नहीं है। तो इसी तरह से सारे पीस हम निकाल कर तैयार कर लेंगे। आप इन्हें इस तरह से दो से तीन दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होते और इसी तरह से आप इन्हें खा भी सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा चटपटे और हेल्थी हैं। पर आज इन्हें हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे जिससे ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी हो जाएंगे। तो पैन में दो चम्मच तेल हमने गरम होने के लिए रख दिया था। गरम तेल में इनको हम एक एक करके डाल देते हैं। तो जितने पैन में पीस आते हैं उतने डाल दीजिए। आप इन्हें तवे पर भी फ्राई कर सकते हैं और जब हल्का सा इन पर कलर आ जाएगा तो इन्हें पलट देंगे। तो इसी तरह से दोनों साइड से बढ़िया सा कलर आने तक इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। तो आप इन्हें बिना ब्रेड की सूजी पोहा सैंडविच भी कह सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगते हैं और यकीन मानिए समोसा कचौड़ी से भी कहीं ज़्यादा ये टेस्टी हैं। आप इन्हें बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, शाम की चाय के साथ खा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये healthy nasta ज़रूर पसंद आया होगा। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये नाश्ते की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.